गुरूर ब्रह्मा, गुरूर विष्णो, गुरूर देवो महेश्वरा, गुरू साक्षात परब्रह्मा, अस्मई श्री गुरवे नमा दोस्तों मैं जादू गुरा मलकुर राजियो, मेरा चैनल प्रोट आफ मैजिक में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ आज मैं जो जादू आपको सिखाने जा रहा हूँ, बहुती इंपरसीव स्टेज मैजिक है, जो एक दारू की बोटल गायब हो जाती है पहले मैं जादू दिखाऊंगा आपको, उसके बाद उसका रहास्य आपको बताऊंगा प्रवान का रहास्य आपको बहाता हूँ आपको आपको जादू आपको जादू को जादू के बादू आपको जादू झाल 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 दोस्तों अगर यह जादू आपको अच्छा लगे तो मेरे चैनल को सब्स्ट्राइब जरूर कर दीजेगा और पास में बल्ला इकन को भी दबा दीजेगा ताकि आगे मैं अपलोड करने वाला एक जाद से जादा जादू और उसका रहस्यों का खुलासा करने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले और समय समय पर आपको मिलता रहे तो चलिए दोस्तों इसके रहस्य की ओर चलता है दोस्तों यह बोटल जो आपको दिखाई दे रहा है यह बिल्कुल एक नकली बोटल है सबसे पहले इसका जो डखन है यह खाली गत्य का एक राउंड बनाया हुगा है उपर डखावा नहीं है दुसरी बात यह बोटल जो है दो भाग में बनाया हुगा है एक यह है गरदा नलग है इंदर से यह क्लोस है इसके अंदर अगर हम कोई लिकुड डाले तो लीक नहीं होगा प्रोग्राम शुरू करने से पहले ही ब्लाइक टी को इसके अंदर डालकर रख दीजिए यह दूसरा भाग हो गया अब यह तीसरा पार्ट है बोटल की इसके अंदर एक तो लाल कादस चिपकाया हुआ है जो इस बक्कन के रंग के बराबर है दूसरा यह एक स्प्रिंग फ्लावर है इसको यदि इसके ऊपर डाल करके ऐसा पस्क करो तो यह पूरा इसके अंदर चला जाएगा और यहां पर इसका एक चोटा सा रंग भी है इंगले डाल करके खींजने के लिए यह इसके अंदर चुप जाएगा इस तरह से और यह गर्दन के अंदर जो है हमें ब्लैक टी डाला हुआ है जो दारू के बराबर लगता है और यह जो ढकन इसको इस तरह से रखा हुआ है अब हमें जरूरत है इस तरह से एक टवल की और इसको ढकने के लिए गत्य की और जो टेबल हमने रखा हुआ है इसके पीछे एक चोटा साट्रे चाहिए यहां पर एक चोटा साट्रे है इसके अंदर मैं अपना चोटा मोटा सामन रखता हूँ तो इसका क्या जरूरत है वो बार में बताओंगा मैं अभी पर्फॉर्मेंस कैसा करना है सबसे पहले बोटल को देख लिया इसका डखकन को ऐसे खूल सकता है लेकिन आपने एक्टिंग करना है कि ट्रेडड डखकन को जैसे खूलता है वीसे इसको खूलकर यहां पर रख द नहीं उठाना इसको यहां से उठाना है इसके उपर सपोर्ट भी देना है और एक ग्लास के अंदर इसके अंदर जो डाला हुआ माल है इसको इस तरह से डाल दीजे और उस ताइम पर आपको क्या-क्या ख्याल रखना है एक बोटल का निच्छे वाला पोसेशन यह कभी भी ओडिन्स की तरफ नहीं जाना चाहिए अगर चला गया तो यह सारे पूल खुल जाएगा और ऐसा रखते हुए इसके अंदर यह ब्लैक टी डाल दीजिए और उसके अंदर पानी भी डाल दीजिए और उसके बाद यह डखन को वापिस लगा दीजिए उसी ढंग से जैसे त अब इस डखन को फोड़ा सा उठा करके यह गर्दन को चुपा दीजिए अब इस करचिफ से इसको डद दीजिए और यह से उठा ना है इसको उठाने के साथ यह गर्दन है उसको भी हात में उठाना है और यहां पर रख देना है इस तर इस बंग से रख देना है कि यह जो चीज घरदन यह यहां पर जो ट्रे बताया हुआ है वो ट्रे के अंदर चले जाए इसको कान के उपर रख लाना है इस तरह जब कान के उपर रखते हैं उसी टाइम पर आपको क्या करना है यहां जो फ्लवर का रिंग है जो दिखायता आपको वो रिंग के बीच में उंगली कर देना है ताकि आसानी से उसको खींच कर बाहर निकल सके और इस तरह से निचे वाला पोर्शन को चुपाते हुए इसको का गाल में रखिये और दीरे दीरे धीरे दीरे करके अढंडर मुसे लीजिये पूरा अंदर गुस जाता है तब यह रण को लेकर के फ्लावर को बाहर से कींज लीजिये इसको एक साइड रख दीजिए और इसको इस तरह से दिखा दीजिए क्योंकि वो बोटल के अंदर मैंने दिखाया था आपको अंदर के साइड में ये रंग का एक कागस चिपका या होगाता है तो वो चीज यहां पर दिखाई रहा है और उपर वाला है ये कागस अब क्या है हकीकत में ये बोटल का एक पोर्शन इसके अंदर है इसके अंदर लाल कागस चिपका आया था इसलिए वो विल्कुल ही पता नहीं लेगा इस तरह से दिखाई रहे से अब क्या है